आज का टिप्स बहुत ही यूजफुल है, जो आपके किचन और घर के कामों को आसान करेगा। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ लिया है हैंड ग्लव्स। ये रबड़ वाला हैंड ग्लव्स है। इसे इस्तेमाल करने के बाद फेंक देते हैं, मगर मैं इसे फेंकती नहीं हूँ। मैं इसे तीन से चार बार इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि मैं इसको अपने हाथों में लगाकर बाल में मेहंदी लगाती हूँ, जिससे हमारे हाथ में मेहंदी का कलर नहीं आता है। तो मैं इसे तीन चार बार कैसे इस्तेमाल करती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ कि ये ख़राब नहीं होता है। और आप इसे अगर धोकर ऐसे ही सुखा के रख देंगी तो इस तरीके से चिपक जाता है। तो देखिए ये चिपक गया है और मैं इसे छुड़ा रही हूँ खींच खींच के। और ज़्यादा दिन तक के लिए अगर रख देंगी तो ये छूटेगा भी नहीं, यानी ये फट जाएगा। तो इसे कैसे रखें वो मैं आपको बताती हूँ। तो मैं इसे एक बार इस्तेमाल कर चुकी हूँ, तभी इसके ऊपर ऑरेंज कलर का कलर आ गया है, यानी मेहंदी का कलर है। तो अब हम लेंगे पाउडर, कोई भी पाउडर ले लें जो आप इस्तेमाल करती हैं। अब पाउडर को ग्लव्स के ऊपर डालकर इस तरीके से लगा देंगे, यानी हमें पाउडर को ग्लव्स में लगा देना है। तो दूसरे साइड में भी हम पाउडर को डालकर लगा देंगे। और ये ऊपर के साइड में तो पाउडर लग गया। अब ग्लव्स के अंदर के साइड में भी पाउडर लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें भी चिपचिपापन आ जाता है जिससे ग्लव्स चिपक जाता है। तो उसके अंदर भी एक से दो चम्मच पाउडर डालकर इस तरीके से रब कर दें ताकि पाउडर हर जगह अच्छे से फैल जाए। तो ये देखिए ये हमने पाउडर को ग्लव्स में लगा दिया है और आपको देख के ही मालूम पड़ गया होगा कि ये पहले से कितना खिला खिला हो गया है। तो बस ये अब ऐसे ही रहेगा, चिपकेगा नहीं। तो इसे फोल्ड करके वापस से इसके पैकेट में डालकर रख दें। छः महीने के लिए भी रख देंगे ना तो भी ये ख़राब नहीं होगा। आपको जहाँ तक याद होगा कि नया ग्लव्स हम लेते हैं तो उसमें पाउडर रहता है, तो आप इस तरीके से पाउडर डालकर ही रखें। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा जूता को लेकर है। बच्चों का शूज़ जो होता है वो जल्दी से छोटा होने लगता है और उन्हें पहनने में बहुत ही प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जल्दी से पैर उनके शूज़ में जाता नहीं है और ये वो चिड़चिड़ भी करते हैं। तो उनको शूज़ पहनाने का बहुत ही अनोखा तरीका मैं लेके आई हूँ। अगर शूज़ थोड़ा सा भी टाइट है तो आप क्या करें कि उनके पैर को इस तरीके से शूज़ के अंदर डालकर पीछे से चम्मच लगा दें। चम्मच की वजह से पैर फिसल कर नीचे चला जाएगा और वो एकदम ईजिली शूज़ को पहन लेंगे। तो है ना कमाल का आइडिया, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अगर शूज़ छोटा हो गया है तो। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं।
सुई में जब धागा डालने की बारी आती है तो बहुत ही प्रॉब्लम होता है। उन लोगों के लिए ज़्यादा ही होता है जिनकी आँखें कमज़ोर हैं। तो अगर आपको सुई में धागा डालना है और बहुत छोटी सुई है तो उसके लिए मैं आपको बहुत अच्छा तरीका बताती हूँ। धागा एकदम झट से चला जाएगा और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ेगा, यानी बार-बार कोशिश करने वाला काम नहीं करना पड़ेगा। तो उसके लिए आप अपने सुई धागे के डब्बे में ये जो तार होते हैं ना लाइट वाला, उसके अंदर जो तांबे का तार होता है उसे निकाल कर रख लें, क्योंकि इस तार से ही हम सुई में धागे को डालेंगे। तो बस तार को लेना है, तीन इंच का लगभग तार ले लें और उसे इस तरीके से फोल्ड कर लें, यानी तार के दोनों किनारों को एक साथ ऐसे मोड़ लें और उसके बाद साथ में ही दोनों किनारों को सुई के होल में डाल दें। और पीछे से जो बड़ा सा होल बन गया है ना तार में, अब उसमें धागे को डालेंगे और धागे को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। अब तार को सुई में से खींचिए और जब आप तार को खींचेंगे तो तार के साथ में धागा भी सुई के अंदर आ जाएगा। तो अगर आपको सुई में धागा डालना डिफ़िकल्ट लगता है तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत ही यूजफुल लगेगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा सॉस के बॉटल को लेकर है। इस तरीके का सॉस का जो बॉटल रहता है, अक्सर ऐसा होता है इसका जो ढक्कन रहता है प्लास्टिक का वो टूट जाता है या फिर गुम हो जाता है। तो इसे बंद करने के लिए मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताती हूँ। तो उसके लिए आप ले लें सिल्वर फॉइल। सिल्वर फॉइल को चार से पाँच बार फोल्ड कर लें, यानी हमें इसे मोटा कर लेना है। जितना अच्छे से ये मोटा और बड़ा रहेगा ना, उतना ही अच्छे से ये बॉटल को बंद करेगा। तो यहाँ पर देखिए सिल्वर फॉइल को हमने फोल्ड कर लिया है और ये बहुत ही मोटा हो गया है। अब इसे हम बॉटल के ऊपर लगाएंगे और उसके बाद हम इसे बॉटल के मुंह का जो शेप है ना, उसके शेप में बना देंगे। यानी रखने के बाद हमें सिल्वर फॉइल में ऐसे प्लेट लगाकर अच्छे से दबा देना है और एकदम अच्छे से जब आप दबा देंगी तो ये फटेगा भी नहीं और एकदम अच्छे से फिक्स हो जाएगा। ऐसा आपको लगेगा कि जैसे ढक्कन लगा दिया हमने इस पे। ये देखिए खींचने के बाद भी नहीं निकल रहा है और यहाँ पर मैंने इसको ज़बरदस्ती निकाल लिया है। और जब भी आपको इस्तेमाल करना हो, इस्तेमाल करके सॉस को वापस से इसके इस कैप को लगा दें। अगर आपको बॉटल को कहीं लेके भी जाना है तो आप ऐसे नहीं लेके जाएं। उसके लिए आप क्या करें कि आप ले लें रबड़ बैंड और रबड़ को बॉटल के ऊपर लगा दें, यानी जो हमने ढक्कन बनाया है ना उसके ऊपर लगा दें। इससे ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा और सॉस गिर जाएगा, वो वाला टेंशन भी ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने लगा दिया है और अब इसका ये कैप बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो है ना कमाल का आइडिया। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकती हैं, यहाँ पर जो गिरा है ना, ये ये तेल गिरा है, मेरे बच्चों ने इसे गिरा दिया है। तो इसे साफ़ करने के टाइम मुझे याद आया कि इसे कैसे साफ़ करें, तो मैं सोची कि इसो, इसको रिकॉर्ड करके आपको भी दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिया है आटा। अब आटे को हम तेल के ऊपर डाल देंगे, उसके बाद इस तरीके से इसे अच्छे से मिला देंगे और जितना आटा है ना, सब आटा तेल को सोख कर लेगा, यानी सारा तेल आटे के अंदर आ जाएगा और तेल ज़्यादा इधर उधर फैलेगा नहीं। और बस अब आटे को आप उठा लीजिए, उसके बाद वापस से थोड़ा सा आटा डालकर एक बार और क्लीन कर लें। जब ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा उसके बाद आप यहाँ पर थोड़ा सा डिटर्जेंट डालकर पोछा कर लें, एकदम अच्छे से फर्श क्लीन हो जाएगा। तो है ना कमाल का आइडिया, मैं इसे ऐसे ही साफ़ की हूँ। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा गुड़ से रिलेटेड है। गुड़ जो होता है ना, उसमें मॉइस्चर बहुत जल्दी आ जाता है। और ये देखिए, ये मेरे पास थोड़ा सा गुड़ बच गया है और इसमें देखिए कितना मॉइस्चर आ गया है ना, ये एकदम नरम हो गया है। और गुड़ जब ज़्यादा नरम हो जाता है तो इसमें कीड़े भी लग जाते हैं। तो गुड़ को नरम होने से बचाने के लिए मैं आपको बहुत बढ़िया तरीका बताती हूँ। अगर नरम भी हो गया है तो इसे वापस से हार्ड कैसे करें वो भी इसमें मैं आपको बताऊँगी। तो उसके लिए हमें लेना है एक कंटेनर। यहाँ पर मैं स्टील का डब्बा ली हूँ, आप इसके जगह पर प्लास्टिक का भी ले सकती हैं। अब इसके अंदर हम दो टिश्यू पेपर डालेंगे। दो डालने से थोड़ा सा मोटा हो जाएगा, आप चाहे तो एक भी डाल सकती हैं। अब इसमें हम गुड़ को रखेंगे, तो जितना गुड़ हो सब इसमें डाल दें। टिश्यू पेपर दो से तीन लगाने से क्या होगा कि जो टिश्यू पेपर है वो गुड़ के मॉइस्चर को खींच लेगा और गुड़ पहले जैसा एकदम फ्रेश हो जाएगा। या फिर आप हमेशा गुड़ को इस तरीके से पेपर में रैप करके रखें। यहाँ पर मैं टिश्यू पेपर ली हूँ, आप चाहे तो इसके जगह पर न्यूज़पेपर या फिर प्लेन पेपर भी ले सकती हैं। वीडियो यूजफुल लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।